हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों आप सभी के लिए हमारी प्यारी बुक Raymond Murphy की, जिसका नाम है Essential English Grammar। दोस्तों बहुत ही प्यारी बुक है, एक एक करके चैप्टर्स आगे बढ़ रहे हैं। मैं सीधे लिए चलता हूं आपको नेक्स्ट चैप्टर की तरफ। लाइक आप कर चुके हैं दोस्तों, सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करिए, अपने सभी मित्रों को शेयर जरूर करिए दोस्तों। इंग्लिश की ऐसी बुक जिसमें आप कॉम्पिटेटिव के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, डजंट मैटर, आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है इस बुक से अपनी इंग्लिश को बढ़ाने की। चलिए मैं लिए चलता हूं आपको सीधा बुक के ऊपर। चैप्टर जो है दोस्तों यूनिट नंबर 17 की हम बात करते हैं। चलिए मैं लिए चलता हूं unit number 17, have you ever और क्वेश्चन मार्क, प्रेजेंट परफेक्ट का थर्ड पार्ट है दोस्तों। फर्स्ट सेकंड पार्ट हमने देखा था पिछला 15 नंबर और 16 नंबर वीडियोस के अंदर, जहां प्रेजेंट परफेक्ट के बारे में बेसिक बताया गया था। उसके बाद और एग्जाम्पल में आपको जस्ट और येट और ऑलरेडी के बारे में जस्ट पिछले वाले वीडियो में मैंने बताया था। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं हम लोग, नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों हैव यू एवर। बहुत ध्यान से देखेंगे तो चीजें अपने आप समझ में आ जाएगी। उसने कहा भैया have you ever been to Rome, क्या तुम कभी भी रोम गए हो? मेरी बात को समझेगा, इसके मीनिंग को समझेगा। Have you ever been, been का मतलब होता है होना, और होने का है दोस्तों ये वर्ब की थर्ड फॉर्म। क्या तुम कभी रोम होके आए हो, मतलब कभी रोम गए हो? यस आई हैव, मैं बिल्कुल गया हूं। Have you ever been to Japan, क्या आप गई हो? मतलब no I have never been to Japan. ये लड़की पहले बोली मैं रोम तो बहुत सारी बार गई हूं, मेनी टाइम्स गई हूं, जापान कभी भी नहीं गई हूं। तो आपने यहां पे देखा हैव यू एवर का प्रयोग किया है, क्या कभी भी जिंदगी में, एवर यानी कभी भी, कभी भी लाइफ में अगर आप गए हो तो उसकी बात करो। चलिए, we use the present perfect tense have been, had been, have played, etc. when we talk about the time from the past until now. Time from the past until now, अभी तक, कभी भी, ऐसा पहले से टाइम लेके अभी तक की बात की है। जैसे for example a personal life, मान लीजिए ये चला आ रहा था और अभी तक भी बात कर रहा है। Time from the past until now, time from the past पहले से चल रहा है और अभी भी आगे चल रहा है। इसको देखते हैं हम लोग। चलिए कैसे इसने एग्जाम्पल्स में डाला है उसको देखने की कोशिश करते हैं दोस्तों। एक एक एग्जाम्पल को हम पढ़ेंगे। Have you been to France, क्या कभी फ्रांस गए हो in your life? No I haven't, मैं तो कभी भी नहीं गया। सो, अभी तक की जिंदगी में पूछा कि कभी गए हो क्या? I have been to Canada, मैं कनाडा गया हूं, but I haven't been to United States. मैं कनाडा तो गया हूं कभी ना कभी, लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स यूएसए कभी नहीं गया मैं।
Mary is an interesting person, Mary जो है एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पर्सन है। She has had many different jobs, बहुत सारे उसके जॉब्स रहे हैं। Has lived in many places, has यानी अभी तक की बात की है, पहले से लेके आज तक, अभी तक उसने बहुत सारे डिफरेंट जॉब्स किए हैं, बहुत सारी जगह पे वो रही है। I have seen that woman before but I can not remember where. मैंने उसको अभी तक कभी ना कभी देखा है, कहां है ये मुझे याद नहीं आ रहा है। How many time has Brazil won, अभी तक कितनी बार जीता है। हैव यू रीड, रेड हो जाएगा सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म में जगह कि have you read this book, I have read this twice, twice यानी दो बार, दो बार पहले ये पढ़ चुका हूं, मतलब अभी तक की बात कर रहा है। तो things from the past, time from the past until now, अभी तक की बात कर रहा है ये। एग्जाम्पल के तौर पे इसका जो पूरा के पूरा, अ, स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार से है, ऑर्डर है जो इस प्रकार से है। Has Ann ever been to Australia, ever लगा दिया हमने, कभी भी ऐसा हुआ है क्या? यस वंस, एक बार हुआ है, वंस मतलब एक बार हुआ है। Have you ever played golf, have you played golf, ever उसमें ऐड कर दिया, कभी भी ऐसा किया है? यस आई ऑफन प्ले, मैं तो खेलता ही रहता हूं। My mother has never, ever का तो मतलब होता है कभी भी ऐसा हुआ है, नेवर यानी कभी भी ऐसा नहीं हुआ, नेवर नेगेटिव है एवर का। I have never ridden a horse, घोड़ा कभी नहीं चढ़ा मैं। हु इज दैट मैन, कौन है वो? I don't know, I have never seen, मैंने उसको कभी भी नहीं देखा। सो एवर यानी कभी भी, नेवर यानी कभी भी नहीं। तो हमने देखा स्ट्रक्चर जो है दोस्तों किस तरीके का बनता है। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। गॉन और बीन का डिफरेंस दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है कि भैया गॉन और बीन में डिफरेंस क्या है। गॉन कब बोलते हैं, बीन कब बोलते हैं। अभी स्टार्टिंग में हमने देखा था have you ever been to Canada, have you ever been to Japan, तो कभी भी बीन बोला, गॉन नहीं बोला। ऐसा क्यों हुआ? देखो डिफरेंस देखो। उसने कहा वेयर इज बिल, बिल कहां है भाई? He is away, he has gone to Spain. Bill कहां है? बिल दूर है, अवे है, दूर है, कहां है? स्पेन में है। He has gone to Spain, Spain गया हुआ है। हेलो बिल, कैसे हो Bill? I have been on holiday, I have been to Spain. आपने डिफरेंस देखा, इस लड़की ने बिल के बारे में बताया कि ही हैज गॉन टू, और इस जब बिल खुद मिला तो बोला आई हैव बीन टू। तो एक तरफा जाना इज गॉन, जाके वापस आना इज बीन। ध्यान से देखेगा, गॉन वो वहां गया है, अभी वापस नहीं आया या मालूम नहीं है उसके बारे में। जाकर आया है, होकर आया है, बी यानी होना, होकर आया है इज नोन एज बीन। तो यहां पे देखेगा he is in Spain now, अभी भी स्पेस में।
स्पेन था, अब नहीं है, अब वो वापस आ चुका है। सो कंपेयर है I can't find Suzanne, Suzanne नहीं मिल रही है। वेयर हैज she gone, कहां गई है भाई, कहां गई है, मतलब मिल नहीं रही है, गई है वापस आई कि नहीं मुझे नहीं मालूम है। ओ hello Suzanne, I was looking for you, where have you been. जब वापस आपके सामने आ गई सुजैन तो बोला अरे भैया कहां थी तुम, क्या तुम कहां जाके आई हो। सो, जब ये राउंड ट्रिप है, वहां से होके आए हो, सामने खड़ा है बीन, सिर्फ गया गया वाला पोर्शन है तो गॉन। तो यहां हमने गॉन और बीन का डिफरेंस देखा, एवर और नेवर का कैसे प्रयोग कर सकते हैं, उसके लिए स्पेशली ये Unit नंबर 17 है। सीधा लिए चलता हूं आपको एक्सरसाइज पे। बिल्कुल सही सोचा दोस्तों, एक्सरसाइज करनी बहुत जरूरी है। You are asking Helen question beginning with have you ever, write the questions. Question आप पूछ रहे हो, आंसर यहां गिवन है, आपको सिर्फ क्वेश्चन पूछना है हैव यू एवर से। कैसे? Have you ever been to London, have you ever played golf. अब देखिएगा यहां पे क्या लिखा है, नेवर। तो दोस्तों have you ever been to Australia, क्या तुम कभी ऑस्ट्रेलिया होके आई हो? Have you ever lost, third form लगेगी, योर पासपोर्ट, क्या तुमने कभी अपना पासपोर्ट खोया है? टाइम ऑफ पास्ट, अभी से लेके अभी तक, उस समय से लेके अभी तक। इसका देखिएगा, इन अ हेलीकॉप्टर की बात हो रही है, थर्ड फॉर्म लगाना है। Have you ever flown to in helicopter, in the helicopter, in a helicopter. Have you ever eaten, third form लगाएंगे दोस्तों, ये बहुत जरूरी है। Have you ever eaten Chinese food, क्या कभी तुमने चाइनीज फूड खाया है? भैया कभी नहीं खाया मैंने। Have you ever been to New York, हाँ भैया दो बार जा चुकी हूं। Have you ever driven a bus, कभी बस चलाई है जिंदगी में? Have you ever driven, have आ गया, यू आ गया मतलब सब्जेक्ट आ गया आपका, एवर शब्द कॉमन हो गया, ड्रिवन का मतलब थर्ड फॉर्म यानी वी थ्री लगा दिया आपने, ऑब्जेक्ट लगा दिया। Have you ever broken your leg, कभी तुमने अपनी टांग तोड़ी है, ऐसा पूछ रहा है वो। सो, यहां हमने देखा स्ट्रक्चर बहुत जरूरी था, स्ट्रक्चर बहुत बेसिक था। हमने हैव लगाया, हमने यू का प्रयोग किया, हमने एवर लगाया, हमने एवर का प्रयोग किया और हमने यहां पे वी थ्री लगा के ऑब्जेक्ट पुट कर दिया। तो ये बेसिक स्ट्रक्चर हमने इन टेन सेंटेंसेस में, नाइन सेंटेंसेस में लगाया और आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया। क्या कभी ऐसा हुआ तुम्हारी जिंदगी में? बहुत ज्यादा समय नहीं लगाते हुए सीधा चलता हूं दोस्तों 17.2 सेकंड एक्सरसाइज जो है इस Unit 17 की। चलिए देखते हैं दोस्तों क्या कह रही है। Write a sentence about Helen, Helen के बारे में बताइए और यहां पे उसके बारे में लिखा हुआ है। Helen has been to New York twice. Helen जो है न्यूयॉर्क की अगर हम बात करें तो दो बार जाके आई है।
ऑस्ट्रेलिया की अगर मैं बात करूं, थर्ड नंबर पे है नेवर। सो क्या बन जाएगा? Helen has never been to Australia. Helen has never, नहीं गई कभी भी, been to Australia. Chinese food के बारे में देखिए आप, अ फ्यू टाइम्स लिखा है उसने, तो क्या लिखेंगे हम? Helen has eaten Chinese food two times, a few times, जो भी लिखा है अ फ्यू टाइम्स, कुछ एक बार खाया है उसने। ड्रिवन बस, ड्रिवन बस कभी नहीं चलाई ना। Helen has never driven a bus, कभी चलाई नहीं भाई, नेवर ड्रिवन अ बस। अपने बारे में लिखो भैया, तुम अपने बारे में क्या कहना चाह रहे हो, तो एक्चुअली ये तो निर्भर करेगा ना आप लोगों पर, आप कहां गए, आप कभी न्यूयॉर्क गए क्या, आपने कभी टेनिस खेला क्या। यहां देखिएगा, यहां पे हम कह रहे हैं नाउ राइट अबाउट योरसेल्फ, अपने बारे में बताओ। I have been to New York three times, अगर तीन बार गए हो तो। नहीं गए कभी कोई दिक्कत नहीं, एक दिन जरूर जाओगे। सेंटेंस अभी ये बनाओ, I have never been to New York. Play tennis, बहुत सारी बार खेला है, so I have played tennis many times, I have played tennis a few times, I have played tennis three times, I have never played tennis, जो भी आप बनाना चाहें। फ्लो का है, फ्लाई फ्लू फ्लोन, ध्यान से देखिएगा, I have never flown in a helicopter, I have flown in a helicopter three times, five times, seven times. Late for work और school, I have never been to school late. इसको ऐसे बनाते हैं, I have never been late for school और ऑफिस और वर्क, जो आपकी इच्छा। तो यहां हमने देखा दोस्तों 17.2 एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाती है। चलिए अब इसमें आते हैं हम 17.3 एक्सरसाइज में। मैरी के बारे में बताया गया कि भी मैरी जो है ना पैंसठ वर्षीय है, 65 इयर्स ओल्ड है, बूढ़ी लग रही है aunty ji. She has had an interesting life, बहुत ही इंटरेस्टिंग लाइफ उनकी रही है। तो अब देखते हैं कि सेंटेंस क्या बनाना है अपने को। She has had many different jobs, बहुत सारे डिफरेंट जॉब्स रहे हैं। अब ऑल ओवर द वर्ल्ड देखना है मुझे। She has travelled all over the world, she has travelled, has के बाद V three, all over the world. चलिए टेन बुक्स इधर से देख लेते हैं। डू का देखते हैं यहां पे क्या बनेगा। Do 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 interesting things. She has done a lot of interesting things, बहुत सारी चीजें करी हैं। She has done a lot of interesting things. Be, अब देखते हैं बी में क्या लगाएंगे अपन। बी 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 होना, राइट में तो हो जाएगा बुक्स के लिए। यहां मुझे लगता है she has been married, she has been married 3 times, जिंदगी में 3 बार उसने शादी करी है। She has been married 3 times. She has written 10 books, she has written 10 books, 10 book लिख ली उन्होंने। She has met a lot of interesting people, बहुत सारे इंटरेस्टिंग पीपल से वो मिली है, ऐसा कहना चाह रहे हो आप। तो यहां हमने देखा किस प्रकार से सेंटेंसेस बनाए हमने। और आगे चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट लेवल की बात करते हैं। यहां पे 17.4, आपको सिर्फ गॉन और, अ, बीन, इन दोनों में डिफरेंस देखना था कि भाई बीन और गॉन में क्या डिफरेंस है। तो बीन मैंने बताया था आपको होकर आना, गॉन यानी सिर्फ जाना। तो अब देखिए कैसे इसे कंप्लीट करते हैं दोस्तों। Bill is on holiday at the moment, अभी वो हॉलिडे पर है, मतलब आया नहीं है वापस। गॉन टू स्पेन, हमने देखा था एग्जाम्पल में भी इसका एग्जाम्पल। जिल कहां है? She is not here, I think she has gone. अभी है ही नहीं यहां पे ना, वो तो गई है, वापस आएगी तो आपके सामने नजर आएगी, है कि नहीं? हेलो सू, अभी देखो सू आपके सामने है, सामने है मतलब गॉन ही लगाओगे। वेयर हैव यू बीन, तुम कहां पे जाके आई? Have you been to the bank, यहां दोनों में बीन लगाएंगे हम, दोनों में यही कहना चाहेंगे, कहां जाके आई हो, क्या तुम बैंक जाके आई हो, जाकर आई हो, बीन लगा दिया। गई हो यानी कि गॉन लगा दिया। Have you ever been to Mexico, कभी भी नहीं गया मैं Mexico. Have you ever been to Mexico. My parents aren't at home, मेरे पेरेंट्स अभी नहीं है, तो क्या है, they have gone out, they have been out नहीं, गॉन आउट, वो सिर्फ गए हैं, अभी तो है ही नहीं यहाँ पे, आएंगे तो बोलेंगे दे हैव बीन आउट। चलिए, there is a new restaurant in the town, इस, इस शहर में नया रेस्टोरेंट आया है। Have you ever, have you been to it, क्या तुम जाके कभी आए हो? क्योंकि वहां जाते तो वहीं की बात करते, तुम तो सामने किसी खड़े से पूछो क्या तुम वहां जाके आए हो कभी, बीन आ जाएगा। Very good. Ann knows Paris well, Ann जो है पेरिस बहुत अच्छे जानती है। She has been there many times, बहुत सारी बार जाकर आई है, मतलब वहां गई, रुकी, वापस आ गई, she has been. आखिरी सेंटेंस देखिएगा, Helen was here earlier, Helen पहले यहां थी, नाउ शी हैज गॉन, अब तो वो चली गई है, अभी यहां पे अवेलेबल नहीं है। तो बीन और गॉन का डिफरेंस देखा, एवर और नेवर के बारे में जाना, बहुत ही प्यारा प्रेजेंट परफेक्ट को समझा हमने। इसी तरीके से बने रहिए इसी चैनल पे Digital Tyari। Thank you.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.